हेलो स्टूडेंट, मैं अनुपम मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube channel self study magic में। हम लोगों ने प्रीवियस क्लासेस में mixture and alligation से रिलेटेड बहुत सारे question को सॉल्व किया था और जाना था कि किस टाइप के question एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज हम लोग mixture and alligation से रिलेटेड कुछ एडवांस लेवल के question, जो अच्छे लेवल के question होंगे, उनको देखेंगे और जानेंगे कि इसकी, इसको, इसको सॉल्व करने की क्या अप्रोच होगी, क्या बेस्ट ट्रिक होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्योंकि हम लोगों ने mixture and alligation का concept तो जान लिया था और basic लेवल के question हो गए थे, तो हम सीधे डायरेक्ट question की ओर चलते हैं। देखिए question क्या कह रहा है कि सिरप और पानी के मिश्रण में तीन बोतलें दो अनुपात तीन, तीन अनुपात चार और सात अनुपात पांच के अनुपात में है। दस लीटर पहली बोतल में और इक्कीस लीटर दूसरी बोतल में मिश्रण लिया जाता है। तीसरी बोतल में कितनी मात्रा लेनी है कि तीसरी बोतल से अंतिम मिश्रण एक अनुपात एक के अनुपात में हो। देखिए question कैसे करेंगे, क्या बोला है, दो अनुपात तीन के अनुपात में, तीन अनुपात चार के अनुपात में, सात अनुपात पांच के अनुपात में लिया गया। पहले वाले में दस लीटर, दूसरे वाले में इक्कीस लीटर और तीसरे वाले में बोला है कि कितना मात्रा लेनी चाहिए कि अंतिम मिश्रण में जो अनुपात है एक अनुपात एक के फॉर्म में हो। तो अब इसमें कितना लें, x मान लेते हैं, x लें। तो अब देखिए यहाँ पे दस हो रहा है, दस ओवरऑल ले रहे हैं, है ना, पर यहाँ पे टोटल के कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है, तीन दो पांच हो गया, फाइव हो गया। और इसमें क्या हो रहा है, इक्कीस है टोटल, और ओवरऑल यहाँ पे कितना निकल के आ रहा है, सात निकल के आ रहा है। तो हमको इसको टेन बनाना है, तो किसका इंटू कर दें, टू का। इसमें थ्री, इक्कीस बनाना है तो थ्री का इंटू कर दें, ठीक है, इंटू कर दिया गया। अब देखिए क्या निकल के आया अनुपात, दो दूना चार, तीन दूना छह, यहाँ पे तीन तिहाई नौ और चार तिहाई बारह। अब इसका हमको पता नहीं है, x, x, x का लेना है हमको, तो सात एक्स और पांच एक्स। अब इसको हम जब प्लस कर देंगे तो नौ चार तेरह प्लस सेवन एक्स और छह अठारह, बारह छह अठारह प्लस फाइव एक्स, ठीक है। एक्स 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 पा, पास पास में लाते हैं तो कितना हो जाता है, seven x minus five x, तो टू एक्स, और ये तेरह में अठारह में तेरह जाएंगे तो कितना निकल के आएगा, फाइव निकल के आएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या निकल के आई, फाइव अपॉइंट टू, मतलब टू पॉइंट फाइव। तो टू पॉइंट फाइव लीटर x की वैल्यू निकल के आई। तो हम अगर टू पॉइंट फाइव लीटर अगर मिला दे मिश्रण, तो ये अनुपात जो है एक अनुपात एक के फॉर्म में आ जाएगा। समझ गए होंगे ये question. देखिए पहले में दो अनुपात तीन था, दूसरे में तीन अनुपात चार था, और चौथे में क्या था, सात अनुपात पांच था। बोल रहा है अगर इसका दस लीटर, इसका इक्कीस लीटर, और इसमें पूछ रहा है कि कितनी मात्रा लेनी, तीसरे में कितनी मात्रा ली जाए कि अनुपात एक अनुपात एक के फॉर्म में हो जाए। तो अब देखिए इसको हमने x मान लिया, x लीटर ली जाए तो अनुपात एक अनुपात एक के फॉर्म में हो जाता है। अब यहाँ पे ओवरऑल टेन है तो टू का इंटू कर दिए तभी ना ये टेन होगा, नहीं तो नहीं होगा। यहाँ पे सेवन है, ओवरऑल सेवन हो रहा है, बट अब यहाँ पे प्लस किए तो पर, जो प्र, Ratio है वो सेवन हो रहा है, बट यहाँ पे 21 आ रहा है, तो थ्री का इंटू करेंगे तभी 21 आ रहा है, तो चार अनुपात छह हो गया इंटू टू का इंटू करने के बाद, थ्री का इंटू करने के बाद नौ अनुपात बारह हो गया, तो सात और सात एक्स और पांच एक्स इसका हो गया, प्लस किया तो एक्स की वैल्यू टू पॉइंट फाइव निकल के आ गई। ठीक है, अगले question की ओर चलते हैं। देखिए question क्या बोला है कि एक बर्तन जिसकी क्षमता दो लीटर है उसमें 25 परसेंट एल्कोहल है, दूसरा बर्तन जिसकी क्षमता छह लीटर है जिसमें 40 परसेंट एल्कोहल है, कुल आठ लीटर द्रव को एक दस लीटर क्षमता वाले बर्तन में डाल दिया जाता है, तो शेष भाग में पानी भर दिया जाता है, तो नए मिश्रण में अल्कोहल की सांद्रता क्या होगी हमको ये बतानी है। देखिए इस टाइप के question को कैसे करेंगे, क्या बोला है कि दो लीटर क्षमता वाले एक बर्तन में 25 परसेंट एल्कोहल है, 25 परसेंट का मतलब एक बटे चार, और दूसरे में 6 लीटर क्षमता है बर्तन की और 40 परसेंट एल्कोहल है, तो कहने का मतलब दो बटे पांच एल्कोहल है। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो 0.5 निकल के आएगा, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो छह दूनी बारह, ये निकल के आएगा टू पॉइंट पांच चौबीस, टू पॉइंट फोर आएगा निकल के। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि इन जो दो एल्कोहल हैं दो बर्तन में, उसको एक 10 लीटर वाले बर्तन में डाला गया, तो 10 लीटर वाले बर्तन में डाला गया तो 0.5 को भी डाला गया होगा और 2.4 को भी डाला गया होगा, तो कितना हो गया 2.9 हो गया। 10 लीटर में 2.9 लीटर हमारा एल्कोहल हो गया। ठीक है, तो ये 10 लीटर में है, इसका पूरा सांद्रता, इसकी पूरी सांद्रता की बात हो रही है। 10 की वैल्यू 2.9 लीटर, तो 100 परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, 29 लीटर होगी। समझ गए होंगे बात को। देखिए 10 में क्या है 2.9 लीटर, तो 100 में 29 लीटर होगा। ठीक है, मतलब 10 लीटर में कितनी सांद्रता होगी एल्कोहल की, टू ट्वेंटी नाइन लीटर होगी। ठीक है, एक में 25 परसेंट, एक में बीस, चालीस परसेंट डाला गया, तो हमारा एल्कोहल की सांद्रता क्या निकल के आई, 29 लीटर निकल के आई। ठीक है, अगले question की ओर चलते हैं। देखिए question क्या बोला है कि 105 लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात आठ अनुपात सात था। मिश्रण की कुछ मात्रा हटा ली जाती है जिसमें 14 लीटर पानी था। बाद में शेष मिश्रण में 5 लीटर पानी मिला दिया जाता है, तो दूध का नया अनुपात क्या होगा हमको ये बताना। देखिए इस टाइप के question को कैसे करेंगे। question बोल रहा है 105 लीटर का मिश्रण था, और दूध और पानी का अनुपात आठ अनुपात सात था। इतनी बातें तो समझ में आ गई होंगी। जिसमें सा, जिसमें चौदह लीटर क्या था, वाटर था, जिसमें चौदह लीटर वाटर था, तो कहने का मतलब सात की वैल्यू चौदह हो गई, तो एक की वैल्यू दो हो गई, तो आठ की वैल्यू आठ दूनी सोलह हो जाएगा। तो मिश्रण में कुछ मात्रा हटा दी जाती है, मिश्रण में कुछ मात्रा हटा दी जाती है, तो कहने का मतलब हटेगा भी आठ अनुपात सात के फॉर्म में, मिल्क और वाटर। देखिए 105 लीटर का मिश्रण था, ठीक है, आठ अनुपात सात के फॉर्म में था। मिश्रण की जब कुछ मात्रा हटा दी जाएगी तो वो हटेगा किस फॉर्म में, आठ अनुपात सात के फॉर्म में हटेगा। और दिया है कि वाटर चौदह है तो हमारा आ, मिल्क कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो ओवरऑल कितना हटेगा, ओवरऑल हमारा तीस हटेगा, सोलह प्लस चौदह तीस हटेगा। मतलब 105 में हम तीस माइनस कर देते। भाई देखिए इसको समझने की कोशिश कीजिए, question में यह दिया है कि 105 लीटर मिश्रण है, दूध और पानी का अनुपात आठ अनुपात सात के फॉर्म में है, मिश्रण की कुछ मात्रा हटा दी जाती है, तो मिश्रण की जो मात्रा हटाई जाएगी वो भी आठ अनुपात सात के फॉर्म में हटाई जाएगी। और आगे दिया है कि वाटर जो है, जिसमें वाटर चौदह है, तो सात की वैल्यू चौदह निकल के आई, एक की वैल्यू दो हो गई, तो आठ की वैल्यू सोलह हो जाएगी। तो ओवरऑल तीस हो जाएगा, मतलब तीस लीटर निकलेगा मिश्रण, तीस लीटर मिश्रण निकलेगा, तो पचहत्तर लीटर बचेगा, पचहत्तर लीटर बचेगा। अब पचहत्तर लीटर में दूध और पानी का अनुपात आठ अनुपात सात का फॉर्म होगा। भाई इसमें भी आठ अनुपात सात का फॉर्म होगा, आठ अनुपात सात का जो फॉर्म होगा इसमें भी होगा। तो ये आठ सात क्या होता है, पंद्रह, तो पंद्रह की वैल्यू पचहत्तर है, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह पचे पचहत्तर, एक की वैल्यू क्या निकल के आई, पांच। देखिए question अब आगे क्या बोल रहा है कि पांच लीटर पानी को मिलाया गया, तो पांच लीटर पानी का मतलब एक है, एक की वैल्यू पांच है, तो यहां पे हम एक रख देंगे, तो आठ अनुपाते आठ के फॉर्म में ये आ गया, कह सकते हैं एक अनुपाते एक के फॉर्म में आ गया, ठीक है, मिश्रण एक अनुपाते एक के फॉर्म में आ गया, यही हमारा आंसर है। एक बार फिर से समझा देता हूं मैं, 105 लीटर मिश्रण था जिसमें मिल्क और वाटर का Ratio आठ अनुपाते सात था, ठीक है, और वाटर दिया है चौदह है, वाटर चौदह है, तो सात की वैल्यू चौदह और आठ की वैल्यू सोलह हो जाएगी हो जाएगी। मिश्रण जब हटेगा, मिश्रण को जब हटाया जाएगा तो आठ अनुपाते सात के फॉर्म में हटाया जाएगा। सबसे शुरू शुरू में मैंने क्या बताया था, फर्स्ट क्लास जो मेरी थी उसमें मैंने बताया था कि मिल्क और वाटर जिस अनुपात में आएंगे उसी अनुपात में जाएंगे। देखिए अगर दो अनुपाते पांच के फॉर्म में मिल्क वाटर है और तीस लीटर है टोटल, तो अगर हम बीस लीटर निकाल दें तो ये दो अनुपाते पांच के अनुपात में बीस लीटर हटेगा। ऐसे ही इसमें भी हो रहा है, आठ अनुपाते सात के अनुपात में हट रहा है, ठीक है। तो मतलब कितना लीटर हट रहा है टोटल का, तीस लीटर हट रहा है, तो बचेगा कितना, पचहत्तर लीटर। ये जो पचहत्तर लीटर है वो भी आठ अनुपात सात के फॉर्म में होगा। अब पांच लीटर पानी को ऐड किया जा रहा है, तो पांच लीटर पानी का मतलब क्या हो गया, एक की वैल्यू पांच, तो यहाँ पे एक और ऐड हो रहा है, मतलब वन और ऐड हो रहा है, तो आठ अनुपाते आठ के फॉर्म में हो गया, मतलब एक अनुपाते एक के फॉर्म में हो गया, ठीक है, मिल्क और वाटर का अनुपात, ठीक है। अगले question में चलते हैं हम लोग। देखिए question क्या बोल रहा है कि एक सौ नवासी लीटर दूध और इक्यासी लीटर पानी का मिश्रण है, एक्स लीटर मिश्रण को निकाल लिया जाता है और बचे हुए मिश्रण में सत्रह लीटर दूध और बाईस लीटर पानी मिला दिया जाता है। तो दूध व पानी के बीच अभी भी अंतर पचानवे लीटर का है, तो x की जो वैल्यू है वो हमको निकालनी है। बहुत अच्छा question है। देखिए इस question को कैसे करेंगे, मिल्क कितना है एक सौ नवासी है, वाटर कितना है इक्यासी है, तो किस अनुपात में है ये, कट करेंगे सिंपलेस्ट फॉर्म में लाएंगे तो नाइन से कट करते हैं, नौ दूनी अठारह, नौ एक नौ एकम नौ, नौ नौ इक्यासी, फिर कट जाएगा तीन सत्ते इक्कीस, तीन तीन नौ, सात अनुपात तीन के फॉर्म में आएंगे, सात अनुपाते तीन के फॉर्म में आएंगे। देखिए इसमें कुछ मात्रा एक्स मात्रा मिश्रण की निकाल ली जाती है, तो एक्स मात्रा निकाल दी जाती है। इसके बाद मिश्रण में सत्रह लीटर मिल्क और बाईस लीटर वाटर को ऐड कर दिया जाता है। तो यहाँ पे कितना अधिक मिल्क है, एक सौ आठ अधिक मिल्क है, ठीक है, एक सौ आठ लीटर अधिक मिल्क है। और अंतर कितने का दिया है, पचानवे का दिया है, अंतर पचानवे का दिया है। वैसे अंतर कितने का है, यहाँ पे अंतर कितने का है, पांच का अंतर है, ठीक है। एक सौ आठ जो है पंचानवे हो रहा है, कहने का मतलब वाटर यहाँ पे एक सौ आठ अधिक हो रहा है, वाटर यहाँ पे एक सौ आठ अधिक हो रहा है और यहाँ पे पंचानवे हो रहा है, और पांच ये हो गया हमारा, पांच यहाँ पे हमारा वाटर अधिक हो रहा है, पांच वाटर को अधिक मिला दिया जा रहा है तब पंचानवे हो रहा है। तो मतलब कहने का मतलब क्या है, एक सौ आठ यहाँ पे हुआ और पांच जब माइनस करेंगे तो एक सौ तीन हो जाएगा, एक सौ तीन हो जाएगा, तब भी आठ लीटर एक्स्ट्रा में हो रहा था, आठ लीटर एक्स्ट्रा में होगा। तो कह सकते हैं कि ये जो आठ लीटर एक्स्ट्रा में है, आठ लीटर एक्स्ट्रा में है, वही मिश्रण निकल रहा था, वही मिश्रण जो है निकल रहा था। तो ये किस अनुपात में निकलेगा, सात अनुपात तीन के फॉर्म में निकलेगा, है ना, सात अनुपात तीन के फॉर्म में निकलेगा, निकलेगा कि नहीं। अब यहाँ पे इसकी आठ की वैल्यू क्या निकल के आई, सात में तीन जाएंगे तो चार, तो चार की वैल्यू क्या हो गई, आठ हो गई। तो एक की वैल्यू क्या निकल के आई, दो निकल के आई। तो ओवरऑल कितना निकला था, सात और तीन दस निकला था। और एक की वैल्यू क्या है, एक की वैल्यू दो है, तो दस की वैल्यू बीस हो जाएगी। तो बीस लीटर मिश्रण निकला था। मैं एक बार फिर समझा देता हूं, ये एकदम टिपिकल क्वेश्चनों में से एक है, ऐसा वैसा question नहीं है, टिपिकल question है। देखिए यहाँ पे मिल्क एक सौ आठ, एक सौ नवासी है और वाटर कितना है, इक्यासी है। अगर देखा जाए कि ये किस अनुपात में है तो सात अनुपात तीन के फॉर्म में है, ठीक, सात अनुपात तीन के फॉर्म में है। और यहाँ पे मिल्क एक सौ आठ हो रहा है, मिल्क क्या हो रहा है, एक सौ आठ हो रहा है, अधिक हो रहा है वाटर से। तो अब अभी यहाँ पे एक्स निकला है, यहाँ पे निकला है, निकलने के बाद सत्रह ऐड हुआ है, यहाँ पे बाईस ऐड हुआ है। तो कितना अधिक ऐड हुआ है, पांच अधिक ऐड हुआ है, पांच अधिक ऐड हुआ है। और ओवरऑल अंतर कितने का है, पंचानवे का है। अब यहाँ पे एक सौ आठ का है बट यहाँ पे पंचानवे का हो रहा है, नाइन्टी फाइव का हो रहा है। भाई यहाँ पे एक सौ आठ का है, पंचानवे का हो रहा है, और ये पांच ओवरऑल यहाँ पे अंतर इसका पांच का है। तो एक सौ आठ में पांच जब माइनस करेंगे तो एक सौ तीन निकल के आया। और पंचानवे और एक सौ तीन के बीच का जो अंतर है आठ का है, तो वही जो आठ लीटर है वही निकला रहा होगा, एक्स वही रहा होगा, ठीक है, आठ लीटर वही निकला रहा होगा। तो यहाँ पे किस अनुपात में निकलेगा, सात अनुपात तीन। तो जब अंतर निकालेंगे तो चार निकल गया, तो एक की वैल्यू दो निकल के आई। तो ओवरऑल कितना है, सात और तीन है, दस है। तो एक की वैल्यू दस, तो दस, एक की वैल्यू दो, तो दस की वैल्यू बीस निकल के आई। तो बीस लीटर हमारा मिश्रण निकलेगा। इस question को मैं फिर समझाऊंगा। देखिए मिल्क और वाटर जो है एक सौ नवासी और इक्यासी के फॉर्म में है, मतलब अगर कट करें तो सात अनुपात तीन के फॉर्म में आते हैं, ठीक है, अनुपात इनका सात अनुपात तीन है। यहाँ पे मिल्क कितना है, एक सौ आठ है, एक सौ आठ मिल्क है, ठीक है। और जब सत्रह और बाईस ऐड करते हैं तो कितना अधिक है, सत्रह बाईस, बाईस से कितना अधिक है, कम है, पांच कम है, मतलब बाईस अधिक है पांच सत्रह से, ठीक है। तो अब एक सौ आठ जो है पंचानवे हो गया, एक सौ आठ की वैल्यू पंचानवे हो गई, पर पांच यहीं पे हो गया, पांच यहीं पे हो गया, बचा आठ। तो आठ लीटर जो है वो निकाल दिया गया था, आठ लीटर निकाल दिया गया था। किस अनुपात में निकाला गया था, सात अनुपात तीन के फॉर्म में निकाला गया था। तो चार की वैल्यू आठ निकल के आई, तो एक की वैल्यू दो हो गई, तो दस की वैल्यू हमारी बीस निकल के आ जाएगी। हो गया, बहुत कुछ हो गया, समझ गए होंगे आप इस question को। अगले question की ओर चलते हैं।
देखिए question क्या बोला है कि सोना, चांदी और प्लेटिनियम युक्त दो मिश्रण है। पहले मिश्रण में 40% प्लेटिनियम है, दूसरे मिश्रण में 26 लीट छब्बीस परसेंट चांदी है और दोनों मिश्रणों में सोने का प्रतिशत समान है। यदि पहले मिश्रण के 300 केजी दूसरे मिश्रण के 500 केजी के साथ मिलाया जाता है तो परिणामी मिश्रण में सोने का परसेंटेज प्रतिशत जो है 30% है। तो परिणामी मिश्रण में प्लेटिनियम की मात्रा क्या होगी हमको ये बताएं। देखिए इस टाइप के question को कैसे करेंगे, बीच में पढ़िए, दोनों मिश्रणों में सोने का जो प्रतिशत है बराबर है, और नीचे थोड़ा सा देखिए जो परिणामी मिश्रण है उसमें सोने का जो परसेंटेज है 30 है। तो परिणामी मिश्रण में सोने का परसेंट 30 होने का मतलब फर्स्ट वाले में 30 रहा होगा, सेकंड वाले में 30 रहा होगा, तो मतलब गोल्ड जो हमारा है फर्स्ट वाले में 30 रहा होगा, सेकंड वाले में 30 रहा होगा, तभी परिणामी परिणाम में क्या निकल के आएगा, 30 निकल के आएगा। तभी परिणाम में हमारा 30 निकल के आएगा जब फर्स्ट वाले में गोल्ड 30 हो, सेकंड वाले में गोल्ड 30 हो। अब देखिए question क्या बोला है कि पहले मिश्रण के 300 को 300 केजी को दूसरे मिश्रण के 500 केजी के साथ मिलाया जाता है। तो 300 केजी को पहले मिश्रण के 300 केजी को दूसरे मिश्रण के 500 केजी के साथ मिलाया जाता है, तो अनुपात क्या होगा हमको ये बताना है। अब देखिए यहाँ पे 40% था प्लेटिनम, कितना परसेंट था, 40%, तो कह सकते हैं जब कटेगा तो चार तीन बारह, एक सौ बीस निकल के आएगा। दूसरे मिश्रण में चांदी कितनी थी, चांदी हमारी कितनी थी, दूसरे मिश्रण में चांदी कितनी थी, चांदी हमारी 26% थी, ठीक है। ओवरऑल क्या निकल के आया, 56% निकल के आया। ओवरऑल 56% सेकेंड वाले में गोल्ड और जो चांदी है उन वो मिला के 56% टोटल के, जो बचा हुआ भाग क्या होगा, बचा हुआ जो भाग होगा 44 होगा, और 44 क्या होगा, 44%, 44% हमारा प्लेटिनम होगा। किसमें, कितने में से, 500 में से बोला है, 500 की मात्रा मिलाई जाती है, तो 500 में क्या 44%, 500 का 44% निकालेंगे हम लोग, चौवालीस बटे सौ, तो कटेगा तो पांच चौक बीस, पांच चौक बीस, इक्कीस बाईस, दो सौ बीस, ठीक। तो ओवरऑल कितना हो गया, ओवरऑल 340 हो गया। तो 340 केजी क्या है, 340 केजी परिणामी मिश्रण में प्लेटिनम की मात्रा है, ठीक है।
एक बार और देख लीजिए, गोल्ड जो है हमारा परिणाम, परिणाम में तीस परसेंट निकल के आया, तो ओवरऑल फर्स्ट वाले में तीस रहा होगा, सेकंड वाले में तीस रहा होगा, तब हमारा परिणाम में थर्टी निकल के आया। तीन सौ को पांच सौ के साथ मिलाया जाए और चालीस परसेंट यहाँ पे प्लेटिनम दिया है तो तीन सौ का चालीस परसेंट एक सौ बीस है, और सेकंड वाले में छब्बीस परसेंट चांदी है तो टोटल का छप्पन परसेंट निकल के आया, और पांच सौ का चौवालीस परसेंट, भाई छप्पन परसेंट टोटल का गोल्ड और क्या है चांदी हो गई, दो मिला के छप्पन हो गया, तो बचा हुआ प्लेटिनम होगा, तो पांच सौ का चौवालीस परसेंट दो सौ बीस निकल के आया, तो ओवरऑल प्लेटिनम क्या हो गया तीन सौ चालीस निकल के आया। अगले question की ओर चलते हैं। देखिए question क्या कह रहा है कि एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपाते एक है। चौबीस लीटर मिश्रण निकाला निकाला और नौ लीटर क्या डाला, पानी डाला, तो अब अनुपात तीन अनुपाते चार हो गया, तो मिश्रण की प्रारंभिक मात्रा क्या है हमको ये बतानी है। देखिए question में दिया है कि दूध और पानी का अनुपात, मिल्क और वाटर का अनुपात तीन अनुपात एक के फॉर्म में है, ठीक है, तीन अनुपात एक के फॉर्म में है। चौबीस लीटर मिश्रण को निकालने के बाद देखिए हमने शुरू में बताया कि अगर मिश्रण को निकाला जाता है तो मिश्रण उसी अनुपात में निकलेगा। जैसे तीन अनुपात एक है और चौबीस लीटर निकाल देंगे तो उसी अनुपात में निकलेगा, तीन अनुपात एक के फॉर्म में ही निकलेगा, ठीक है। तो मिल्क और वाटर का जो Ratio रहेगा तीन अनुपात एक ही रहेगा। अब नौ लीटर वाटर को ऐड कर दिया, नौ लीटर वाटर को ऐड कर दिया तो अनुपात तीन अनुपात चार हो गया, अनुपात तीन अनुपात चार हो गया। मिल्क और वाटर का जो Ratio है तीन Ratio चार हो गया जब नौ लीटर ऐड कर दिया वाटर में। देखिए यहाँ पे मिल्क में कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, मिल्क में कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। हम वाटर में ऐड किए थे, वाटर में ऐड किए थे तो वाटर में इफेक्ट पड़ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। मिल्क पे नहीं पड़ना चाहिए, अगर मिल्क में पड़ता तो हम इंटू करते, है ना, कुछ ना कुछ करना पड़ता बराबर बनाने के लिए, पर पहले से ही बराबर है ये। तो एक से कितना हो रहा है, चार हो रहा है वाटर, और यहाँ पे ओवरऑल कितना हो, कितना हो रहा है, नौ हो रहा है, तो तीन की वैल्यू क्या निकल के आई, नौ निकल के आई, तो एक की वैल्यू तीन निकल के आएगी, एक की वैल्यू तीन निकल के आएगी। कह सकते हैं कि यहाँ पे टोटल मिश्रण कितना है, तीन एक चार है, तीन एक चार है, तीन एक चार है, तो चार की वैल्यू क्या हो गई, चार तीन बारह हो गई। ये बारह कब रही होगी, जब चौबीस लीटर हम मिश्रण निकाल दिए थे, चौबीस लीटर मिश्रण निकाल लिए थे तब है हमारी बारह होगी। तो यही चौबीस लीटर मिश्रण को हम ऐड कर देंगे तो क्या होगा, छत्तीस लीटर हो जाएगा, छत्तीस लीटर हमारा हो जाएगा। समझ गए होंगे, पूरी प्रोसेस समझ में आ गई होगी। अगले question की ओर चलते हैं हम लोग।
देखिए question क्या बोल रहा है कि एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक है, मिश्रण की कितनी मात्रा निकाल दी जाए और उतनी ही मात्रा हम पानी ऐड कर दें तो अनुपात पांच अनुपात तीन हो जाता है, तो कितना भाग निकाला गया था हमको ये बताना। देखिए यहाँ पे मिल्क और वाटर का जो Ratio है, मिल्क और वाटर का जो Ratio है दो अनुपात एक के फॉर्म में है, है ना। अब चीजें, कुछ चीजें निकल रही हैं और उतनी ही चीजें आ रही हैं, तो अनुपात पांच अनुपात तीन का हो रहा है। तो देखिए कैपेसिटी तो उतनी ही रहेगी भाई, हम पांच लीटर वाटर है तो दो लीटर वाटर को निकाल के फिर दो लीटर वाटर ऐड कर दे तो कैपेसिटी तो उतनी ही रहेगी। तो मतलब इसमें तीन है और इसमें पांच तीन आठ होगा, आठ है, ठीक है, ऐड कर देंगे तो आठ है, तो इसकी तीन है इसकी आठ है, तो ये तो गलत बात है ना, आठ और तीन नहीं होना चाहिए, बराबर कैपेसिटी होनी चाहिए। तो इसमें इनको बराबर करेंगे तो इसमें एट का इंटू कर देंगे, इसमें तीन का इंटू कर देंगे, तो क्या निकल के आएगा, आठ दूनी सोलह आठ, और ये क्या क्या निकल के आएगा, पांच तीन पंद्रह और तीन तीन नौ, ठीक है। ये समझ में आया, सोलह पंद्रह आठ और नौ समझ में आ गया होगा। अब कितना भाग निकाला गया था, कितना भाग निकाला गया था हमको ये बताना। तो एक अंतर कितने का है, एक का है, और वैसे कितने का है, सोलह का है। प्रारंभिक मात्रा कितनी है, सोलह है, एक बटे सोलह भाग निकाला गया था। कितना निकाला गया था, मिल्क कितना निकाला गया था, वाटर तो ऐड कर रहे हैं, मिल्क कितना निकाला गया था, एक बटे सोलह भाग निकाला गया था, ठीक, समझ गए होंगे। एक बार मैं फिर समझा देता हूं, दो अनुपात एक के फॉर्म में है, पांच अनुपात तीन हो जाता है। भाई मिश्रण में कुछ मात्रा ऐड कर रहे हैं तो ये ये पांच अनुपात तीन हो जाता है, तो मतलब कैपेसिटी दोनों के बराबर होगी। तो इसमें एट का, इसमें थ्री का इंटू कर देंगे तो सोलह और आठ पंद्रह और नौ हो जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या आ, निकाल क्या रहे हैं, पानी तो हम लोग ऐड कर रहे हैं, निकाल क्या रहे हैं हम लोग, मिल्क निकाल रहे हैं। तो मिल्क पहले कितना था, सोलह था और बढ़ गया, आ, कम हो गया, पंद्रह हो गया, ठीक है। तो एक कम हो गया कितने में से, सोलह में, तो एक बटे सोलह भाग हम मिल्क निकाल रहे हैं और उतनी ही मात्रा में हम लोग वाटर को ऐड कर रहे हैं, ठीक है। question समझ गए होंगे। अगले question की ओर बढ़ते हैं हम लोग। देखिए question क्या कह रहा है कि बीकर में पानी भरा हुआ है जिसका तीन भाग पानी है और सात भाग औषधि है। इस मिश्रण का कितना भाग पानी से पानी में बद, बदलने पर परिणामी मिश्रण से पानी और औषध का अनुपात एक अनुपात एक हो जाएगा। देखिए ऐसे question को कैसे करेंगे, इसमें दिया है वाटर, वाटर तीन भाग है और औसत हमारी सात भाग है।
पानी से बदलने पर, पानी से किसको बदलने पर, औसत को बदलने पर अनुपात एक अनुपात एक एक हो जाता है, तो एक अनुपात एक अनुपात हो जाता है। अब देखिए बदल रहे हैं भाई, अब दोनों की कैपेसिटी सेम ही सेम होगी, है ना, दोनों की कैपेसिटी सेम होगी, तो इसकी कैपेसिटी 10 है, इसकी कैपेसिटी 2 है, तो हम बराबर बनाएंगे क्योंकि कैपेसिटी बराबर होनी चाहिए। अब 5 का इंटू करने के बाद 10 हो रही है, तो 5 का इसमें कर रहे हैं तो इसमें भी करना चाहिए, तो 5 अनुपात 5 के फॉर्म में आया। मतलब हम औसत को 2 कम करके और वाटर में 2 ऐड कर रहे हैं, तो कहने का मतलब कितना ऐड कर रहे हैं वाटर को, 2, और कितने में से, 7 में से, तो दो बटे सेवन भाग हम औसत को हटा के वाटर से प्रतिस्थापित कर रहे हैं, ठीक है। तो दो बटे सेवन हमारा इसका आंसर निकल के आया। देखिए कितना बढ़िया सोल्यूशन था, समझ में आ गया होगा आपको। अगले question की ओर चलते हैं। देखिए question क्या बोला है कि एक बर्तन में एसिड और पानी का घोल था जिसमें 64% पानी था और बर्तन में से 4 लीटर घोल निकाल लिया गया। यदि परिणामी घोल में 30% अम्ल है तो बर्तन में शुरुआत में घोल में पानी की मात्रा क्या थी, हमको ये बतानी है। देखिए इस question को कैसे करेंगे, क्या बोला है, 64% पानी था, तो इसका मतलब 36% क्या रहा होगा, एसिड रहा होगा। अब 4 निकाल लिया गया, 4 निकाल लिया गया, क्या निकाल लिया गया, चार, चार परसेंट घोल निकाल लिया गया, तो बचा अम्ल कितना, 30 बचा, 30 बचा। तो यहाँ पे 4 निकाला गया, वैसे कितना निकाला गया, 6 निकाला गया, तो एक की वैल्यू चार बटे छह निकल के आई, ठीक है। ओवरऑल घोल कितना हो गया, छह छंगा छत्तीस, छह चौको चौबीस हो गया, ओवरऑल घोल 24 हो गया। अब 64% क्या था, 64% पानी था, 64% पानी था, तो कहने का मतलब 24 का 64%, चौसठ बट्टे सौ, ठीक है। तो हमारा ओवरऑल क्या कट करेंगे तो निकल के आएगा पंद्रह दशमलव तीन छह, पंद्रह दशमलव तीन छह, ठीक है, पंद्रह दशमलव तीन छह हमारा क्या है, पानी है। समझ गए, ये चीजें आपको समझ में आई। 36 था आम, फिर 30 हो गया, 36 था फिर 30 हो गया, ठीक है। यहाँ पे 4 निकाला गया था, पर यहाँ पे ओवरऑल कितना निकाला गया, 6 निकाला गया, तो एक की वैल्यू चार बटे छह निकल के आई, तो कट किए तो 24 हो गया। 64% हमारा क्या है, वाटर है, तो पंद्रह दशमलव तीन छह हमारा पानी रहा होगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, कुछ question हमारे छूट गए हैं, कल हम उन question को कंप्लीट करवा देंगे, देन इसके बाद हम लोग सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट की ओर चलेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद आप सभी का।